हेलो मूवियंस तो आज मैं आपको डेथ नोट इस मूवी के डेटेल स्टोरी बताने वालो इस फिल्म में एक लड़के को एक किताब मिलते है जिसमें अगर किसे का नाम लेख दे गया तो वो मर जाएगा लेकिन इस किताब के भी कुछ रूल्स होते हैं और यह लड़का इस किताब के ज़रिये क्राइम को कम करना चाता है तो क्या लड़का आपने मकसद में काम्याब हो पाएगा इसको रास्ते में कौन-कौन सी मुश्किले आएगी और इस बुक के रूल्स क्या है तो फिल्म की शुरुवात में हमें सियाटल वशिंग्टन के एक हाइश्कूल का सीन देखाय जाता है उदर एक स्टुडेंट होता है जिसका नाम होता है लाइट टैनर तो एक मामली दिन जब वो हाइश्कूल में होता है तब एक तुफान हाता है और उसके पास आस्मन से एक बुग गेरती है इस बुक का नाम होता है देथ नोट तो मैं आपको इस बुक के बार में थोड़ा सा बता देता हूँ डेथ नोट बहुत ही जदा डेंजरस और पावरफुल चीज होती है अगर उसमें किसी का भी नाम लिख दे गया तो वो मर चाहेगा लेकिन इसके भी कुछ रूल्स होते है जैसे अगर जिसका भी नाम लिखना है उसका चेहरा हमें पता होना चाहिए कि वो दिखता कैसा है और जब भी हम उसका नाम लिखते है तब हमें यह भी लिखना होगा कि वो मरेगा कैसे यानि उसके मरने का तरीका और जो मरने का तरीका जो हम लिख रहे है वो रियालिटी में होना चाहिए पॉसिबल यानि कुछ भी नहीं लिख सकते यानि जैसे एक आदमी को मारने के लि किसी दूसरे को भी दे सकता है और इस book का एक rule यह भी होता है कि अगर इस book में 7 दिनों के अंदर किसी का नाम नहीं लिखा तो यह book किसी दूसरे के तरफ ही चली जाएंगी यानि 7 दिनों के अंदर किसी का ना किसी का नाम तो लिखना ही होगा तो यही रूल्स आगे जाके लाइट के लिए खत्रा बनते हैं तो यह सब आपको आगे पता चलेगा तब तक के लिए मैं आपको आगे की स्टोरी बताता हूँ तो बुक का एक प्रोटेक्टर भी होता है उसका नाम होता है र्यूक र्यूक एक्चुली God of death भी होता है और वो इस death note का first owner भी होता है और उसे लोगों को मरता हुआ देख बहुती मज़ा आता है जो भी death note का owner है current owner उसी को र्यूक दिखता है यानि बाकी दुसरे को र्यूक नहीं दिखता है और इसकी बाते भी बस जो ओनर है वोई सुन सकता है तो रियूक ये देखता है कि रूल्स फॉलो हो रहे है या नहीं और अगर रूल्स तूट गए तो रूक उस बुक को ले लेता है और इस बुक के ले कोई दूसरा ओनर धूंडता है लाइट को तो पहले ये भी नहीं पता होता कि ये बुक किस लिए रियूक इस बुक का असली मतलब लाइट को बताता है रियूक उसे किसी का नाम उदर लिखने के लिए बोलता है लाइट को कुछ बच्चे बहुत ज्यादा परिशान कर रहे होते इसलिए light उन बच्चों का नाम लिख देता है उदर और उदर मरने का तरीका लिखता है कि उसका सीर कुचल जाना चाहिए तो जैसे वो उदर नाम लिख लेता है तो वो देखता है नीचे तो नीचे वो लड़का होता है वो किसी लड़की की छेटखानी करते रहता है कुछ ट्रक्स का एक्सिडेंट होता है और एक सीडी जो होती है वो किसी तरह उसके सिर पे टकरा जाती है और उसका सिर चकना चोरो के वो लड़का मर जाता है तो इस तरह light को इस book की power में यकिन हो जाता है तो क्यूंकि light को इस book की power के बारे में पूरा पता चल गया है इसलिए वो अपना personal revenge लेने के लिए उस book का यूज करता है light की mom मर चुकी होती है उसे मारने वाला एक gangster होता है जिसका नम होता है Anthony light के papa detective होते है लेकिन वो उस gangster को छोड़ देते है क्योंकि उनके पास कुछ सबुत नहीं होते तो light उस book में उस आदमी का नाम देख रहता है तो इसके बाद हमें उस आदमी का scene देखाया जाता है उस scene में हम देखते है कि वो gangster dinner कर रह होता है और तभी वो चाकू लेता है और अपने सिर में घुसर देता है और वो मर जाता है तो दूसरे दिन light के पापा को ये सब पता चल जाता है कि वो gangster मर चुका है तो ये सब बताने के लिए अपने बेटी के पास आता है याने light के पास तो वो light को बताता है इसके बाद Light और Light के बापा बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और शीक के साथ वो दोनों एक दूसरे से माफी भी मांगते हैं और उन दोने के बीच में जो दूरी है वो कम हो जाती है तो एक तरीके से ये बुक गंदे आद्मियों को मार के अच्छे काम कर रहे होती है इसके बाद Light इस दुनिया से क्राइम हटाने का सूचता है इसलिए वो एक पार्टनर धूनता है तो उसकी स्कूल की जो चेर लीडर होती है जिसका नाम होता है मिया उस लड़की को वो अपने साथ ले लेता है वो दूनों एक दूसरे को प्रामिस करते हैं कि वो दुनिया का सारा का सारा क्राइम खदम कर देंगे इसके बाद वो Criminals को मारना शुरू कर लेते हैं यानि उन क्रिमिनल्स को मारने के लिए पहले पुरा नाम पता होना चाहिए और वो कैसे दिखते ये भी पता होना चाहिए तो इसके बाद वो उन क्रिमिनल्स का नाम लिखना शुरू कर देते हैं और वो कैसे मरेंगे ये लिखना शुरू कर देते हैं फिर वो क्रिमिनल्स Japanese meaning होता है killer और इस book का एक feature यह भी होता है कि अगर जैसे light ने किसी का नाम उदर लिख दिया तो light मरने से पहले 48 hours तक उस आदमी को control कर सकता है यानि जो भी आदमी मरने वाला है उसको light 48 hours तक अपने control में रख सकता है तो इसी तरह जो भी लोग मरने वाले होते हैं उन्हें पहल वह criminal मर जाएगा तो इस तरह दुनिया को पता चल जाता है कि केरा ने उस आदमी को मार रहा है यानि दुनिया केरा पर बिल्यू करते है कि केरा ने उस आदमी को मार रहा है यानि कराइम नहीं करना चाहिए तो इसके बाद केरा एक hero बन जाता है इसलिए कराइम बहुत ही कम हो जाता है दुनिया में लेकिन धिरे धिरे की जो किलिंग से वह बढ़ जाते क्यूंकि साथ दिन में एक को तो मारने होता है इसलिए किरा बहुत जनों को मार देता है याने लाइट और मिया बहुत लोगों के नाम लिख लेते और देखते यह आकड़ा जो है वह चार सो लगता नहीं है इसलिए किरा किसी को भी मार सकता है इसलिए किरा को दूढने के लिए किसी को मारना है तो उसे हमें पहले उसका चैरा देखना होगा इसलिए लाइट का अगरता है टीम में जो भी क्रेमनाल्स द scarf on मैं आपको बदा दू कोन है जेम्स एक्चुली लाइट का फादर होता है मैंने जैसे आपको स्टाइटिंग में बदा था कि लाइट के पापा डिटेक्टिव है तो वह यह यह जेम्स तो क्या होता है कि जेम्स जो होता है वह अपने बेटे को हर बात बताते है कि वह किरा के है plans वगरे सब बादा देता है और light को यह सब पता चल जाता है इसलिए light हमेशा पुलिस के एक कदम आगे रहता है light अपने बापा को पुछता है कि अगर उनने केरा को पकड़ लिया तो क्या होगा तो लाइट के बाबा उसे कहते है कि दुनिया के जितने भी लोग है वो दो इसों में बढ़ जाएंगे एक प्रकार के लोग यह कहेंगे कि कीरा को मार दिया जाए दूसरे प्रकार के लोग यह कहेंगे कि कीरा का ओपरेशन वगर ही किया जाए उसके हाथ पर तोड़के ये देखा जाए कि उसने ये सब के लिंग्स किये दुख किये कैसे ये सब सुनके लाइट बहुत जादा डर जाता है इसके बाद एल को कुछ लड़कों पे शक होता है इसलिए वो उनके पीछे FBA एजेंट्स लग लेता है उनमें से एक लड़का होता है लाइट याने लाइट के पीछे भी FBA एजेंट्स लग जाते है तो ये सब देखके मिया भी ज़्यादा डर जाती है मिया लाइट को कहते है कि उन सब लोगों को लाइट को मार देना चाहिए यानि light ने उन सब FBI agents का नाम death note में लिख देना चाहिए लेकिन light इसके लिए तयार ने होता light का मनना यह होता है कि कुछ दिनों के लिए उसे death note यूज नहीं करना चाहिए थाकि उस पे जो शक बना हुआ है वो शक L का मिट जाना चाहिए इसलिए light अपने death note अंदर रख देता है लेकिन कुछ दिनों बाद हम देखते हैं कि जो assistant director है FBI का उसे अचानक heart attack आता है और हो मर जाता है और इसी के बाद जो भी FBI agents light के पिछे लगे हुए थे वो लोग भी suicide कर लेते है तो light यह देखके बहुत जादा गुस्सा होता है उसे लगता है कि जो रिउक है याने जो death note का first owner है जो कि हर वक्त death note के साथ रहता है उसने उन सब को मारा है क्योंकि उसे लोगों को मरता हुआ देखकर बहुत मज़ा आता है लेकिन drug करता है कि उसने उन्हें बिल्कुल नहीं मारा वैसे आपको अंदजा तो होई गया होंगा कि किसने मारा है लेकिन वैसे भी मैं आगे बताने वालों कि किसने उन्हें मारा है इसके बाद James जो है वो टीवी में एक interview देता है जिसमें वो बोलता है कि वो किरा को find करें देंगे और उसे मार डालेंगे और वो कहते हैं कि अगर हिम्मत है तो उन्हें भी मार के दिखाए और James खुद का चेहरा भी दिखाते और खुद का नाम भी बताते तो एल के हिसाब से अभी तक James मार जाने चाहिए लेकिन वो नहीं मारते क्योंकि जो James होते वो लाइट के फ गलती कर दी और आगे हमें पता चलता है कि उसने कित्ती बड़ी गलती कर दी तो एल यह सब आनलाइस करते हैं वो इस पैटन को देखता है कि James ने खुद का नाम भी पता दिया और चेहरा भी दिखा दिया फिर भी उसने नहीं मारा यानि जो भी लड़का है जिसने किरा का एकल छाम ले आएए वालाइटी ही हो सकता है लैटी के अलावा और कोईハハर और और इसके बाद मांटी में उसके बदार के लिए लाइट को पा पान किया लीकिन बहुक्त थे पता चल जाता है कि मिया जो है बलकि बुक में जादा इंट्रेस्टेट है और वो सब उसके साथ प्यार करने का नाटक कर रही है अब क्यूंकि एल को लाइट के बारे में फत्व चल गया है इसलिए लाइट चाहता है कि वो एल को मार दी लेकिन एल एक सुपर डेटेक्टिव होता है वो बचपन से डेटेक में बता है था कि अगर हमने किसी का नाम डेटनोट में लिग दिया तो 48 hours तक हम उस आदमी को कंट्रोल कर सकते हैं इसके बाद वो मर जाएंगा इसमें और एक रूल होता है अगर हमने बुक पे किसी का नाम लिग दिया तो उस पेज को कुछ भी कर दो वो आदमी मरने वाल ह लेकिन बस एक बार हम ऐसा कर सकते हैं कि वो जो भी पेजे उसको जाला सकते हैं और फिर वो आदमी बच जाएंगा ये बस एक बार कर सकते हैं जो वाटारी है वाटारी एल का बहुत ज़्यादा क्लोज आदमी होता है लेकिन उसे भी एल का पुरा नाम नहीं पता होता है त वैसे उसे उसे पूरा नाम पता जल जाएंगा वैसे वह वाटारी का जो भी पेज है उसे आग में जला देंगा और फिर वाटारी बच जाएंगा इसके बाद वो एल का नाम उदर लिख देगा और एल मार जाएगा लेकिन यह जितना simple plan दिखता है उतना simple plan होता नहीं है और उसे बाद में बहुत ज़्यादा problems आते हैं तो बतातो मैं आपको कि उसको क्या problems आते हैं तो जो वाटारी जो है वो एल का पुरा नाम धुड़ने के पीछे लग जाता है और वो घर को छोड़ देता है तो जब एल को पाता सल जाता है कि वाटारी उदर से निकल चुका है और वो वाटारी को find नहीं कर पाता तो L को लगता है कि जो light है उसे ने वाटारी के control में ले लिया होंगा इसलिए L light के घर में जाता है और उसे strictly warn करता है कि अगर वाटारी को कुछ भी हुआ तो light बच नहीं पाएगा और L बहुत सारे police officers को light ही घर में बेशता है तो that note light के तरफ से चली जाएंगी और फिर रियूख उसे किसी दूसरी आदमी के लास दे जाएगा इसके बाद हमें वाटारी के सिन देखा जाता है वाटारी एल के बच्पन की स्कूल में जाता है तो actually वह स्कूल ने होता है वह detective बनने का headquarters होता है तो एल उदर का सबसे youngest candidate था बस 6 साल का इसके बाद वाटारी जो है वह बहुत सारी information find करता है और इधर हम देखते है कि light के घर में मिया क्या करती है बहुत ही चाला की से उसके घर में जाती है और death note को ले लेती है और इसके पहले कि death note पुलिस के हाथ में लगे मिया उसे अपने पास ले लेती है इसके बाद मिया light को लेके school में dance करने के ले जाती है मिया light को death note देती है अब क्योंकि 48 hours complete होने वाले होते है इसलिए light क्या करता है वाटारी का जो भी पेज होता है उसे जलाने के लिए तयार हो जाता है लेकिन जब वाटारी के नाम का जो पेज होता है वो उदर से किसी ने fire दया होता है अब उसे वो पेज मिलता ही नहीं और 48 hours complete भी होने वाले होते तब ये वटारी उसे call करता है तक कि वो उसे एल का पुरा नाम बाता सके और जैसे वो call करता है वैसे 48 hours complete हो जाते हे है और वह बताने से पहले उदर कुछ लोग पोच जाते और वह वटारी को मार देते यानि एक्चुली डितनोट का ही काम होता है उसे मारने का लेकिन 48 आवर्स कंप्लेट हो जाते और तभी वह मर जाता है इसलिए लाइट को अभी एल का पुरा नाम भी नहीं पता होता और वट इसके बारे में एल को पता चला तो लाइट तो मर गया इसके बाद मिया लाइट को बचाती कि उसी ने वटारी का जो पेज है वह गायब किया था और उसी ने जो एफब एजंट्स ते और एब या का असिस्टन डारेक्टर था उन्हें मार दिया अब आपको ये तो सवाल कि मिया को क्या फाइदा हुआ वाटारी को मार के अब इसमें वाटारी को मारना ना मारना इसमें कोई भी फाइदा ने था इसमें बस एक बात थी कि बुक का एक रूल है जिसमें हम बस एक ही आदमी को बचा सकते हैं उसका पेज जला कर तो मैं आपको बताऊंगा कि मिया का प भड़कना बंद कर देगा यानि light को heart attack आके वो मर जाएगा आधी रात को और वो page मिया खुद के पास रख लेती है तो मिया light को कहती है कि उसे वो death note चाहिए और अगर light ने ऐसा नहीं किया और अगर light ने ऐसा नहीं किया तो वो आधी रात को ऐसे में मरने वाला है क्योंकि उस उसका नाम उस death note में मिया ने लिख दिया है और वो page मिया के पास है और मिया कहती है कि अगर light ने उसे death note दे दी तो एक आत्मी को वो बचा सकते है रूल के हिसाब से तो वो light को बचा देंगी यानि वो जो page है वो उसे जला देगे इसलिए मिया क्या करती है कि वाठारी को मर नहीं देती है क्योंकि अगर light अगर वाठारी का page अगर जला देता तो मिया का ये plan तो successfully नहीं हो पता लेकिन ये भी उसके लिए आगे जाके बहुत बड़ी मुसीबत बनने वाली आपको पता है तो आपको ये भी बोल सकता है कि जो light है light के अगर सकता है कि मिया का नाम death note मे लीक सकता है और फिर भी मिया को फिर से blackmail कर सकता है लेकिन मैं आपको बता दू कि अगर मिया मर भी गई ठीक है सब्सक्राइब भी लेकिन मिया ने जो page light का अपने पास छुपा करें रहा है वो तो किसी को पता नहीं होता वो बस मिया को पता होता है तो अगर मिया मर भी क्या होता है लाइट पे और एक मुसीबात आ जाती है एल आता है वह लाइट को पकड़ लेता है और एल के सिर पे खून सावार होता है अभी वह कोई डिटेक्टिव या फिर कुछ इस प्राकार बहें ने करता है यानि वह कोई भी रूल्स में नहीं होता वह गुंडे की तरह लाइट को मारने के पीछे होता है तो जब वह लाइट को मारने वाला होता है तभी पता ने किदर से एक आदमी आता है शेफ होता है वह देख लेता है कि जो एल है वह लाइट को मारने वाला है तो एल क्या करता है ताकि कोई मुसीबत ना हो इसलिए एल क्या करता है वह जो शेफ है उसे बताते है कि ये जो लाइट है ये कीरा है और इसे मार कि ये वो दुनिया को बचा रहा है तो शेफ सुनता है ये सब इसके बाद एल लाइट को शुट करने वाला होता है तब ही वो शेफ एल के सीर पे जोरदार वार करता है और एल को बेहुश कर देता है अब आ ने उसके लिए एंडायेटतली अच्छे गाम की होते हैं कि उसने बहुत हैरे के 관심i यह तो इस तरह लाइट बैच जाता थोड़े जर के लिए इसके बाद लाइट मिया को मिलने के लिए फेरे सिविल पर जाताया मिया यह लेती है दुर फेरिश वील हो तूट जैता और गिरने लंगते हैं अब क्यों कि यह लाइट में मिया का नाम उससे में लिग दिया है अब आप भोलउगे कि यह लैट ने उसका नाम लिख दिया है लेकिन लाइट के पास तो खुत के नाम का पेल अव्ण आत जिसले वो द जला था तो महीं बुग जया तो फेरिसवील तूट जाता है और दिद्ध मर तभी लाइट पतानल कैसे लेकिन वुग गिरता है और लाइट नहीं मरता लेकिन मिया मर जाती है अब क्यूं हमलता तो अब को बतार डिता जब मियां उदर से गिरते रहती है तब उसके पास जो पेज होता है जिसमें लाइट का नाम लिखा होता है वो पता ने कैसे लेकिन उदर थोड़ी से आग जल रही होती है उदर वो पेज गिर जाता है और अब आग में वो पेज जल जाता है और इसके कारण जो लाइट है व और उसे कोई आदमी उठा लेता है लाइट पानी में गिर जाता है वो कोमा में चला जाता है वो होस्पिटल में बैठा हुआ होता है बेट पे याने सोया हुआ होता है कोमा में अब होस्पिटल में सोया होता है कोमा में तब ही पाता नहीं कैसे लेकिन चार लोग मर जाते है इसलिए भी सब लोगों का लगता है कि लाइट तो किरा नहीं हो सकता क्योंकि लाइट तो कुमा में है और वो तो किसी को मार नहीं सकता इसलिए सब का शक जो light पे है वो चला जाता है और फिर दो दिनों बाद light को होश आता है और जिस अत्मी ने उदर से book उठाइती याने river में जो book गिरी थी उदर से वो जो book उठाइती वो आदमी light को book देता है और वो आदमी खुद भी suicide कर लेता है तो यह सब कैसे हुआ आपको समझा नहीं होगा लेकिन मैं आपको explain करके बाता है तो light का plan बहुत ही mastermind वाला होता है वो क्या करता है फिर इस वेल में जाने से पहले और एक note लिखता है उसमें वो चार लोगों को select करता है first of all वो उस आदमी को select करता है जो इसने उस book को उस river से उठाए था यानि उस आदमी को पहले उसका नाम लिख देता है कि जहां भी अगर book गिरी तो उसे उसे उठाना होगा है 48 hours तक हम किसी का भी control ले सकते ना इसलिए वो उस आदमी का उधर नाम लेग लेता है इसके बाद जो सेकंड आदमी होता है वो होता है उस hospital का doctor इधर light जाने वाला होता है तो light का करता है उसका नाम लिख लेता है और उसे कुछ instructions देता है कि light को कुछ भी करके कोमा में डाले यानि कुछ ऐसे medicines दे जिसके कारण light कोमा में चले जाए तो अब आप पुछोगे कि जो बाकी दो लोग मरें वो कैसे मरें उसका नाम कोई भी नहीं लिखता है उसका नाम कौन लिखता है मैं आपको बतातो जिस आदमी ने river से book उठाती लाइट उसके बारे में लिखता है कि उसे दो आदमियों का नाम लिखना है तो वो उन दो आ दोक्टर के भी instructions वही होते है कि कोमा में अगर light चला गया इसके बाद 48 hours के बाद उस doctor को भी suicide कर लेना है तो इस तरह जो light है वो बच जाता है और उसी के बास death note रह जाती है तो आप पुछोगे कि L का क्या होगा तो अब मैं बतातो कि L के साथ क्या होता है तो L को नौकरी से निकाल दिया जाता है क्योंकि उसने बहुत ही जादा गुंडे जैसे हरकत की होती है लेकिन L के अंदर तो आग जलता रहती है इसलिए L का करता है मिया के घर में जाता है अब जब वो मिया के घर में जाता है तो जब वो तलाशी लेता है तब उसे उदर एक page मिलता है तो मै पर पर लिखे और पर पर लाइट का नाम लिखे गाया या नहीं लिखेगा ये अब उस फिल्म में नहीं दिखा गया लेकिन बहुत सारे फाइंदेर इस है कि एल ने लाइट का नाम उदर लिख दिया अब यह इसलिए फिल्म वालों ने यह चीज छोड़ दे क्यूंकि उन्हें शायद को सीक्वल अगरे बनाना होगा इसका इसलिए उन्होंने यह स्टोरी को यहने बीच में छोड़ दिया पता कि वह घर के बाहर निकलेंगे तब उन्हें अपने आखों की बट्टी कुछ भी हो लिकिन हटाने नहीं है और अगर उन्होंने अपने आखों की बट्टी हटा दी तो वह मर जाएंगे और दुनिया के बाकी लोग इसलिए अ उसलिए मर घय क्योंकि अन्होंने आखें कवर तो अब यह औरत अपने आखों पे पट्टी बानकर अपने बच्चों के साथ बाहर निकलती है और वह किसले बाहर निकलती है क्योंकि उसे एक नदी पे नाव से किदर जाना होता है तो अब यह और अपने आखों पे पट्टी क्यों बानके और यह नाव से किदर जा रही है और उसने अगर आखों की पट्टी हटा दी तो क्या होगा यह सब जाननी के लिए आप उपर वाली वीडियो देखिए और वेनम फिल्म की फूल स्टोरे देखने के लिए नीचे वाली वीडियो देखिए मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में बाब बाई